हाई अबीवान गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे और वालकम तो में नी व्लॉग जो स्टाइटिंग में अभी आप सबनी क्लिप देखी वो त्यूस्टे मॉर्निंग की क्लिप थी मारे गर पर इतनी अच्छा मौहल मतलब आप सबने देख चलु रहा था मम्मी आई होई थी और हम सब का मिल इधर से उधर गूमना फिरना गप्पे करना इस टाइप का महौल था दो तीन दिन तक और उसके बाद सड़न क्या बुलते हैं मंडे को सब चले गए थे इवनिंग के टाइम मम्मी वगरा और हम लोग उसके बास मंडे की नाइट आई थी मौनिंग में हम ट्यूस्टे को उठे और में को फोन आया कि थोड़ी ना दादी की तब्या ठीक नहीं है तो फिर मेरे को ऐसे टेंशन सी हो रही थी क्योंकि दादी नास तक मेरी कभी भी मतलब कभी इतनी बिमार नहीं हुई है वो कभी हॉस्पिटल तक न उन्होंने डांस वगेरा भी करा था वह वाला जो व्लॉग है अगर आप सबने नहीं देखा ना तो मैं उसको कॉमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी आप सब जरूर देखना जाकर के उन्होंने डांस भी करा था यहां पर आई थी तो फोन आया था कि उनकी तब्याद कि उनको वेंटी लिटर पर डालना पड़ गया और उनको कुछ भी नहीं हुआ था उनको जस्ट फीवर था और फीवर इतना ज्यादा बढ़ गया कि हाई गेट फीवर आ गया 105 पर तो फिलहाल अभी उनको हॉस्पिटल में ही रखा हुआ है और स्टार्टिंग में जो आप बहुत ही जादा मितलब अपने सामने अपने लोगों को तकलीफ में देखना क्या होता है आप सब समझ सकते हो तो उसके बाद जो जहां से टी बनाते हुए मैंने स्टार्ट करी थी वह फ्राइड है थी जब मैं वहां से अपने घर वापस आई थी जब मैं वापस आई थी तो वेंटीलेटर पे वो थी उस ताइम दो दिन से वो वेंटीलेटर पे थी जिस दिन मैं आई हूँ फ्राइडे को तो मैं उनसे मिलती हूँ आई हूँ वेंटीलेटर पे उस दिन उन्होंने थोड़ा से रिस्पॉंड करा था मेंस कि उन्होंने आईस खोली थी और मैं तो और फिर जस्ट मैं ऐसे पाकिंग वेकिंग कुछ नहीं जैसी मैं थी वैसे ही बस निकल गई मैं मतलब सेम कपड़ों में गई थी कुछ लेकर नहीं गई थी और 19 को हमारा पूरा प्रोग्राम था मतलब एक ग्रैंट पार्टी और्गनाइज करी हुई थी क्योंकि मेरे भाई का बेटा बतीजा होता है मैं बाल बाल कंफ्यूज हो जाती हूं भांजा या बतीजे में तो मेरे भाई के बेटे का फर्स्ट बर्डे था तो हम लोगों की जोरो कैसे नजर लग गई और सब कुछ खराब हो गया पार्टी जो थी वो भी कैंसल हम सबने कर दी थी क्योंकि दादी तो वेंटिलेटर पर या गई थी और उसके साटरडे को मैं यहां वापस आई थी तो साटरडे मौन मिलकर आई थी तो उन्होंने दो दिन के बाद करा था वो हम लोगों के लिए इतनी खुशी थी तो हम डांस कर सकते थे हमारे लिए इतनी बड़ी खुशी का दे था वो उन्होंने थोड़ा सा रिस्पॉंड करा था उनके मूं में फुट पाइप नोज में मूं में सब जगे पाइप्स लगा है उसके बीच में भी उन्ह इशारे होते हैं थोड़े से कि वह समझ रही थी तो मैं इसे स्टेज पर थी तो उनको थोड़ा सा ठीक देखा तो मैं घ़र आई क्योंकि तीम दिन से मैं सेमी कप्डों में थी तो क्योंकि मैं पता नहीं था ना कि ऐसा होगा सेम कपड़ों में थी एक दिन पहले मनीश आये थे तो कुछ कपड़े बगएरा ले कर आये थे बट उनको ना मतलब जैसे जेंट्स इतना समझ नहीं पाते ना कि क्या क्या लेकर जाना है तो वो ठीक से कुछ लेकर नहीं आये थे तो मैंने का मैं एक चक्कर मार कर आती हूँ आज थोड़ी सी ठीक लगनी है तो यहाँ वापस आई थी और continue मन तो नहीं लग रहा था आप समझ सकते हो कि जब कोई जब ऐसा महौल होता ना घर पे तो सब लोग एक दूसरे से बाते करकर के करकर के अपना टाइम पास करते हैं अपना ध्यान डाइवर्ट करते हैं तो मेरा भी ऐसी था कि सूबा से कुछ आज ब्रेकफ़स्ट में भी नी बनाया देखो मैंने नॉर्मल पराथा मनीश को बना करके दिया ता और बेटो को भी मैंने बही बना करके दिया और पराथा जब भी अब बैयंग ऊठाया था तो मनीश को भी पराथा दिया corre the course of her वो पूछता है कि क्या हुआ है कैसे हुआ है तो थोड़ी सी सारी चीज़ें चली थी आप सब के काफी कॉमेंट आ रहे थी कि मैं कहां बिजी हूँ तो गैस दो दिन मतलब इस सिचुएशन में थी न मैं कि मैं बता नहीं सकती हूँ बहुत ज्यादा बुरे दिन हमारी मतलब एक उमीद की किरन जो थी वो नजर आई थी और उसके बाद मैं तोड़ी देर के लिए घर आई थी कि मैं एक चकर मार कर आती हूँ शाम को मैं वापस चली जाऊंगी और ये जो आफटर नून तक का टाइम था न ये काटना मेरे लिए इतना मुश्किल हो रहा था कि एकदम तकलीप सी हो रही थी कि मतलब जल्दी से वापस जाऊं यहां के भी बेचैनी हो रही थी और वहाँ पे था कि एक बार देखकर के आती हूँ घर को भी क्योंगी मैं ऐसी छोड़ के गई थी फ्रिज में सारा सामान वगएरा रखा हुआ था तो आज थोड़ा सा ठ हैं तो मैंने घर हो आती हूँ और कुछ कपड़े बगएरा भी ले आऊंगी जब तक मतलब प्रॉपर ठीक नहीं हो जाती है में था कि उनको वेंटीलेटर से जब तक नहीं उतारा जाता ना तब तक सब के जो दिल से ना वो दगदग कर रहे थे और वेंटीलेटर पे जान दूसरी अमबुलेंस करी तो वो अमबुलेंक बहुत दूर से आई हुई थी उन्होंने हमें ऐसा बताया नहीं था मैंनों बहुत बड़ी स्टोरी है कि अमबुलेंस हमारी रास्ते में खराब हो गई तो दिनना बहुत जादा खराब था बहुत ही जादा लंबी स्टोरी है फाइनली हमने जिस हॉस्पिटल में उनको एडमिट करा वो बहुत ही जादा अच्छा हॉस्पिटल है तो उन्होंने जाकर के संभाल लिया और दो दिन वेंटिलेटर पे रखने के बाद दो दिन वो बिल्कुल होश में नहीं थी तीसरे दिन उन्होंने आखे खोली और उनको देख करके और अभी उमीद थी आज उनका ट्राइल था बस वेट कर रहे थे कि एक बार वो ठीक हो जाएं ट्राइल में मतलब खुद से रिस्पॉंड करने लगें तो साटड़े को मौनिंग में आ गई थी उनको मिलती हुई आई थी क्योंकि वहाँ पे न मिलने का टाइम होता है और यहाँ पे आई थी देखो आज बारिश हो रही है यह साटड़े का यह व्लोग है जो मैंने घरा करके कॉंटिन्यू करा था तो अभी हम सब यही वेट करें थे कि वैंटिलेटर पर रिस्पॉंड करें और डॉक्टर्स ने बोला था अज देड़ बज़े से उनका ट्राइल है एक बार अभी वह 100% वैंटिलेटर पर है तो वैंटिलेटर से थोड़ा सा सपोर्ट हटा करके देखेंगे कि उनकी पा रही हैं वो बिना ऑक्सीजन के मतलब बिना वैंटिलेटर की सपोर्ट ही और हर्ट के जो वाल्स हैं वो काम नहीं कर रहे हैं हर्ट पंपिंग नहीं कर रहा है एट लीस्ट सर्वाइवल के लिए डॉक्टर ने बोला 60% हर्ट वर्क करना चाहिए बट उनका हर्ट जो है वो 45% ही काम करता है तो मेंली अभी वो 100% वैंटिलेटर पर डिपेंडेंट है तो ट्राइल के बाद ही पता चलेगा कि क्या होता है एक दिन पहले भी उन्होंने फ्राइडे को ट्राइल करा था बट उनकी बॉड़ी जो थी वो पूरी तरह कापने लग गई थी तो कोई सप कितना कुछ परसेंट कम करने से भी यह खुद की बॉड़ी इनकी रिस्पॉंड कर रही है अभी फिलहाल हम सब बार बर बर नहीं जा सकते बट मॉर्निंग में 11 बज़े और इवनिंग में 5 o'clock का टाइम होता है बट हम जाते हैं उनको देखते हैं उनसे बाते करते हैं होता है और बस वेट कर रहे हैं प्रे कर रहे हैं कि मेरी दादी पहले जैसे वापस आ जाए और फिर से एक बार आकर कि मेरे घर में दम जोरो शोरो से डांस करें यह थी चोटी सी जो मैंने ब्रीफ में स्टोरी आप सब को बता दी कि ऐसा मतलब दो दिन जो थे ना वह बहु क्योंकि मनीश ने एक नाइट यहां स्टे कर रहा था एक नाइट वहां जो दिन मैं गई थी जब मैंने कंडिशन बताई तो मनीश ऑफिस से डारेक्ट वहीं आ गए थे फिर उसके बाद उनको अगले दिन जाना था ऑफिस क्योंकि वह भी उस सेम कपड़ों में निकले वह तो उस नाइट फिर वह वापस आगए थे और फिर नेक्स नाइट वह कपड़े अपने भी लेकर आए थे और हमारे नाइट के लेकर के चले गए थे तो फिर फिर उस दिन हमने नाइट स्टे करा था फिर नेक्स ने हम यहां वापस आए थे तो आई थी तो फिर फ्रिज मे नहीं ही रखा रहा गया डेड़ लीटर दूर था फिल क्रीम फट गया एक लीटर था और मतलब बहुत सारा समान वगएरा था जो खराब हो गया था जिसकी वज़ेसे ना फ्रिज में बहुत ही ज्यादा स्मेल आ रही थी बैड स्मेल आ रही थी तो मैं फ्रिज को क्लीन करना तो भी था कि मैं यह सब समेट करके शाम को फिर मैं मेट्रो से चली जाओंगी तो अभी यही दोपैर का टाइम चल रहा था और फोन पर मैं कॉंटिन्यू बात कर रही थी फिर फोन आ रहे थे बैक टू बैक फोन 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 आ रहे थे थोड़ा बाते उनके बारे में सुन ओधा तो थोड़ा सर पूछहरी थी क्या हुआ कैसे तो यही स्बाद फोन फोन लगे होए थे पूश्यक्त है और 5 पर बात करते चारा रहे थे नहीं तो मेरे टाइम पास हो रहा था व menop phone के मेरे और मेरे को भी रहा नहीं जा रहा था जारहा था कि बस ज़ल्दी से ने कि और अभी फिलहाल में ट्राइल का भी वेट कर रही थी क्योंकि अभी फिर से ट्राइल था कि क्या रिस्पॉंड आना है मतलब 2-2 घंटे के बाद डॉक्टर्स ट्राइल कर रहे थे जैसे एक बार 11.30 बजे डॉक्टर विजिट होती है तो तब उन्होंने करा फिर एक बार जै ला था तो वही मैं ट्रायल का वेट खर रही थी यहां पे मेरा मूठशादा खराब था मैं सब जब तक पता नीं चल रहा था न क्योंकि मॉर्निंग में ग फेल हो गया था आज भी ड्रायल हो गया था आजब अधा तो वबी फेल हो गया था और सब लोग ब faço कर दो हर्कोई अपना अलग-अलग opinion देता है तो कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें mainly था कि जब तक वो respond नहीं करेंगी तब तक कुछ नहीं कर सकता doctors तो अपना काम करते ही हैं हम लोग hopeless होजाते हैं doctors वगेरा के साथ कि कब ठीक होंगे actual में अगर दूसरी face दूसरे के point of view से भी देखा जाए तो doctors के हाथ में भी कुछ नहीं होता वो तो just medicine अपने side से दे ही रहे हैं और बस जब तक उनकी patient खुद से respond नहीं करेगा तब तक doctors भी कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि doctors भी तो एक practice में ही होते हैं क्योंकि हर body अलग होती है वो कौन सी चीज से कब क्या कौन response करता है तो doctors को भी उतना पता नहीं रहता है तो बस इसके साथ फिर मैंने fridge वगएरा भी clean कर दिया था फोन आया हुआ था चाची का तो मैं उन्हीं से ही बात कर रही थी कि क्या है कैसे है तो उन्होंने बोला कि अभी एक trial तो fail हो गया लेकिन शाम को एक trial उन्होंने फिर से करना है दोपैर के time या शाम के time करेंगे तो उसमें पता चलेगा कि क्या condition है तो बस यहां पर फिर मैंने fridge वगएरा clean कर दिया था kitchen वगएरा clean कर दी थी क्योंकि वो बहुत जरूरी था बहुत जादा smell हो गई थी चीज़ें खराब हुई होई थी क्योंकि बहुत सारा समान भी रखा हुआ था ना मम्मी आई थी तो उसके बाद कपड़े वगएरा भी थोड़े दो तीन दिन के कठे हुए थे वो भी मैंने का वाश कर देती हूँ जब आई हूँ तो समान मतलब सेट करके जाती हूँ पीछे बालकनी में भी बहुत जादा dust वगएरा हुई हुई थी कुछ कुछ काम करने का मन नहीं कर रहा था जो मतलब बहुत जादा needed चीज़ें थी ना जस्ट मैंने वही करी थी फ्रिज क्लीन करा था थोड़ा सा ब्रेकफर्स में वही पराँठे सब को बना करके दिये थे और उसके बाद कपड़े वगएरा वाश करने जरूरी थे क्योंकि हम आये थे तो मिलते हुए आये थे हॉस्पिटल से तो आकर नहाय थे हॉस्पिटल से आते हैं तो फिर एक पन हाना होता है न तो बस नहाय थे और उसके साथ सब फिर मैंने टी बनने के लिए रखी थी टी टी के लिए मिल्क नही था तो बस ऐसी प्लेए टी मैंने बनाई थी थोड़ा अली मॉनिंग ये आ गए थे हम और उसके बाद बस ये कपड़े वगएरा वाश करें थे सारा जो घर था वो बिखरा ही हुआ था ये वाला बैट भी फैला ही हुआ था क्योंकि जब ममी वगएरा आये वे थे तब हम उधरी रूम में नीचे मैटस बिचा करके सोते थे क्योंकि गर्मी बहुत जादा है और गर्मी की वज़े से ही उनको हाई ग्रेट फीवर हुआ है और हाई ग्रेट फीवर हुआ और ओर गेंस उनके थोड़े से डामेज थे जो की सर्वाइब नहीं कर पाए तो मतलब सीरियस कंडिशन हो गई और गाईज यहां पर टाइम हो गया है शाम का जो ट्राइल था ना मतलब सक्सेस्फुल हो गया था यहां पर मेरी खुशी का ठीकाना नहीं था मेरी क्या पूरे घर में आप समझ सकते हैं पेशन्ट होता है तो इंसान फिजिकली, मेंटली, फाइनाशली, एमोशनली बुरी तरह तूटा हुआ होता है सब जगह से उनको हार होती है एमोशनली वो बहुत तूट जाता है फाइनाशली और भी ज़्यादा नीचे चला जाता है क्योंकि सब तरह से वो हार जाता है और यहाँ पर जब उमीद के किरन आई तो हम लोग परेशान मतलब बहुत खुशी से पागल हो गए थे कि फाइनली शाम तक मेरी दादी जो थी वो वेंटीलेटर से उनको हटा दिया था उन्होंने कुछ रिस्पॉंड करा था वेंटीलेटर से उनको हटा दिया गया था तो गाइस बस यही थी आज की अपडेट